हेलो दोस्तों, welcome to general तैयारी। इस वीडियो में हम बात करेंगे हाइड्रो पावर प्लांट के बारे में। तो हाइड्रो पावर प्लांट कैसे काम करता है, कितने प्रकार के होते हैं और इंडिया में प्रमुख जो हाइड्रो पावर प्लांट है उसके बारे में हम लोग डिटेल से चर्चा करेंगे। इस वीडियो को आप अंत तक देखें, ये वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का point. Hydro power plant. Hydro power plant तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है डिपाउंडमेंट, जो बांध बनाकर किया जाता है। जैसे इस तरह फिगर में देखें, बांध बनाया गया है, बांध के पीछे रखा गया है, पानी को रिजर्व किया गया है। उसके बाद इस इनटेक से इसको पानी को निकाला गया और यहाँ पे टरबाइन लगाया गया है। टरबाइन लगाने के बाद यहाँ से पानी आती है, इस टरबाइन को घुमाती है और यहाँ से बिजली बनता है। तो ये इम्पाउंडमेंट कहा जाता है और ये इसको बांध भी कह सकते हैं, बांध बनाकर इसको बिजली बनाया जाता है। तो ये बांध बांध टाइप का हाइड्रो पावर प्लांट है। दूसरा है डाइवर्जन। जो डाइवर्जन क्या होता है, हम पानी का रास्ता अलग से बदल कर वहां से बिजली बनाते हैं। उसका फिगर में आप देखिएगा ऐसे, ये देखिए यहाँ पे नदी है, नदी को यहाँ से डाइवर्ट किया गया है इसके पानी को, और यहाँ लाकर, यहाँ से लाकर इस फैक्ट्री से लाकर यहाँ पे पानी से पाइप के द्वारा इसमें गिराया गया है, जहाँ पे टरबाइन लगाया गया है और टरबाइन से यहाँ से बिजली बन रही है। और अगला है पंप स्टोरेज। पंप स्टोरेज जहाँ पे पानी को संग्रह करके पंप के द्वारा निकाला जाता है, वहाँ पे टरबाइन लगाया जाता है। फिगर में देखिएगा, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पानी को स्टोर किया गया है, पाइप के थ्रू यहाँ पे लाया गया है, यहाँ पे टरबाइन पे गिराया गया है। ये टरबाइन जब घूमेगा तो बिजली बनेगी। तो ये जो हाइड्रो पावर प्लांट है ये तीन प्रकार के हैं। कौन कौन है? इम्पाउंडमेंट, डाइवर्जन, पंप स्टोरेज। कौन कौन है? इम्पाउंडमेंट, डाइवर्जन और pump storage. Hydro power plant का जो आकार होता है वो अलग अलग हाइड्रो पावर प्लांट होते हैं, सबका अलग अलग आकार होता है। उन आकारों के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला होता है विशाल हाइड्रो पावर प्लांट। इसकी जो क्षमता होती है 30 मेगावाट से अधिक होती है। विशाल होता है जिसमें बहुत सारे पाइप के थ्रू या बहुत सारे स्टोरेज करके उसको निकाला जाता है। उसमें बहुत सारे टरबाइन लगाए जाते हैं, टरबाइन लगाए जाते हैं जिससे बिजली बनती है। तो वो विशाल हाइड्रो पावर प्लांट होता है। उसके बाद इसकी क्षमता होती है 30 मेगावाट से अधिक होती है। उसके बाद लघु हाइड्रो पावर प्लांट होता है, उसकी क्षमता 100 केवी से यानी 100 किलोवाट से 10 किलो 10 मेगावाट तक की तो उसकी क्षमता होती है। अगला है सूक्ष्म हाइड्रो पावर प्लांट। जो सूक्ष्म होता है उसका जो क्षमता होता है मैक्सिमम हंड्रेड के किलोवाट तक होता है। कितना? 100 किलोवाट तक होता है। आपने एक शाहरुख खान की मूवी देखी थी स्वदेश, उसमें वो सूक्ष्म हाइड्रो पावर प्लांट बनाया जाता है अपने गांव में, उससे वहां बिजली उत्पन्न होती है। अब जान लेते हैं भारत के हाइड्रो पावर प्लांट के बारे महत्वपूर्ण बिंदु।
तो भारत में जो हाइड्रो पावर प्लांट है उसकी अभी संख्या एक सौ संतानवे है, 197। कितनी है अभी भारत में हाइड्रो पावर प्लांट की संख्या एक सौ संतानवे है। भारत का पहला हाइड्रो पावर प्लांट है जो सिंधपोंग में बना था। सिंधपोंग में बनाया था, अंग्रेजों ने बनाया था। सिंधपोंग है जो दार्जिलिंग है, सिंधपोंग हाइड्रो पावर प्लांट उसका नाम है, दार्जिलिंग में बना था। इसे पनबिजली भी कहते हैं, हाइड्रो पावर प्लांट को पनबिजली भी कहते हैं। तो ये कब बना था? अठारह सौ संतानवे में बनाया था, आज़ादी से पूर्व। भारत का दूसरा हाइड्रो पावर प्लांट है जो शिव समुद्रम झील, hydro Shiv Samudram hydro power plant है जो शिव समुद्रम झील पे बना हुआ है। ये कर्नाटका में बना था उन्नीस सौ दो में। अगला है भारत में हाइड्रो पावर प्लांट का उत्पादन 45.8 गीगावाट है। जो भारत में अगर कुल बिजली उत्पादन है तीन सौ पचहत्तर दशमलव थ्री दो गीगावाट, उसमें से सिर्फ हाइड्रो पावर प्लांट का जो उत्पादन है वो 45.8 गीगावाट है। भारत की सबसे बड़ी और ऊंची हाइड्रो पावर प्लांट परियोजना है जो टिहरी हाइड्रो पावर प्लांट है, जो 2006 में बनके तैयार हो गई थी, यानी बिजली उत्पादन करने लगी थी। ये उत्तराखंड में है। टिहरी हाइड्रो पावर प्लांट कहाँ है? उत्तराखंड में। इसकी जो क्षमता है 2400 मेगावाट है। इसकी क्षमता सबसे ज़्यादा अभी है भारत में। इस किसके द्वारा बनाया गया था? तो सोवियत संघ रूस की सहायता से बनाया गया था। और ये भागीरथी और भील गंगा के नदी के संगम पे ये बना हुआ है। कौन सा? टिहरी हाइड्रो पावर प्लांट। अगला है भारत की सबसे दूसरी बड़ी हाइड्रो पावर प्लांट परियोजना Koyna hydro hydro power plant है। भारत की सबसे दूसरी, पहली कौन है? पहली सबसे बड़ी और ऊंची हाइड्रो पावर प्लांट है टिहरी हाइड्रो पावर प्लांट, जिसकी क्षमता है 2400 मेगावाट। उसी से पता चलता है कि मेगावाट से ही पता चलता है कि उसको कितना बड़ा है, जिसका ज़्यादा मेगावाट जो उत्पादन होगा वही ज़्यादा बड़ा होगा। भारत की सबसे दूसरी बड़ी हाइड्रो पावर प्लांट कौन परियोजना कौन सी है? कोयना हाइड्रो पावर प्लांट परियोजना है। ये महाराष्ट्र में है। इसकी जो क्षमता है 1960 मेगावाट है। ये किस पे बनी है? कोयना नदी पे बनी है। किस पे? कोयना नदी, यानी Koyna hydro power plant Koyna नदी पे बनी है और इसकी क्षमता है 1960 मेगावाट। अगला है भारत की सबसे बड़ी गुरुत्वीय बांध। जो सबसे भारत की सबसे बड़ी अगर गुरुत्वीय बांध है वो भाखड़ा नांगल बांध है, जो उन्नीस में बनी थी। यह हिमाचल प्रदेश में है और सतलज नदी पे है। कौन से राज्य में? भारत के हिमाचल प्रदेश में है और सतलज नदी में बनी हुई है। इसकी जो क्षमता है 1325 मेगावाट है और इसकी गुरुत्वीय बांध की जो लंबाई है 741 मीटर है। और इससे एक सागर निकलता है। जब उस पानी को रोका जाता है, पानी को रोकने के बाद जो पानी निकाला जाता है टरबाइन के द्वारा, उसके बाद जो आगे पानी निकलती है उससे एक सागर बनाया गया है, जिसे जो गोविंद सागर के नाम से जाना जाता है। अगला है भारत की तीसरी बड़ी हाइड्रो पावर प्लांट, यह श्री सेलम में है। इसकी जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यासी में हुई थी। श्री सेलम है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी में हुई थी।
ये आंध्र प्रदेश में है, कृष्णा नदी पे है। कहाँ है? आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी पे है। और इसकी जो क्षमता है 1670 मेगावाट है। ये जो मेगावाट आपको बता रहे हैं, इसमें ये क्या होता है, क्वेश्चन में आपसे पूछ लिया जाता है कि इसकी क्षमता क्या है, या पूछ लिया जाता है कौन सी नदी पे है या कौन से राज्य में। तो ये सब पॉइंट को जरूर ही देखेंगे, इसको नोट आप जरूर करेंगे, क्योंकि आप जब नोट नहीं करेंगे तो आप याद नहीं अच्छे से आपको रह पाएगा। इसको एक पॉइंट को नोट कीजिएगा तो आपको याद रहेगा। अगला है भारत की सबसे बड़ी भूमिगत हाइड्रो पावर प्लांट। भूमिगत कहने का मतलब जमीन के अंदर उसमें टरबाइन लगाया गया, उसके द्वारा पानी निकाला जाता है, तो वो है नाथपा झाकरी। नाथपा झाकरी कहाँ है? ये भी हिमाचल प्रदेश में है और सतलज नदी पे है। इसकी जो क्षमता है कितनी है? 1500 मेगावाट है। अगला है दुनिया की सबसे बड़ी पक्की हाइड्रो पावर प्लांट। दुनिया की सबसे बड़ी पक्का हाइड्रो पावर प्लांट है सरदार सरोवर बांध। इसकी जो शुरुआत हुई थी, इसे बिजली उत्पादन जो हुई थी 2017 में हुई थी। ये गुजरात में है, नर्मदा नदी पे है। और जो इसकी लंबाई है 138 है और जो इसकी क्षमता है 1450 मेगावाट है। कितनी क्षमता है? 1450 मेगावाट क्षमता है। ये थी भारत की प्रमुख हाइड्रो पावर प्लांट, जिसके बारे में तो कोई भूमिगत हाइड्रो पावर प्लांट है, कोई गुरुत्वीय बांध पर बना हुआ है, तो ये सब चीज़ें इसकी पोटेंशियल दिखाता है। इससे क्वेश्चन इससे बनते हैं एग्जाम में। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।